गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे से होंगे। बच्चे, आज हम कौन सा सब्जेक्ट पढ़ेंगे? हिंदी। क्या पढ़ेंगे? कबीर की साखियाँ। Worksheet नंबर कौन सी होगी? फिफ्टीन। तिथि यहाँ पे डालना भूल गए, तिथि हम डालेंगे सेवनटीन नवंबर ट्वेंटी। ओके बेटा, यहाँ पे अपनी क्लास टीचर का नाम मेंशन करेंगे, अपना नाम मेंशन करेंगे और क्लास भी मेंशन करेंगे, यानी Class 8। तो चलिए शुरू करते हैं बेटा। सबसे पहले बच्चों मैं, मैं यहाँ पर क्या कबीर दास के बारे में थोड़ा सा आपको बताती चलूँ। यहाँ पे कबीर दास जी के जीवन के बारे में थोड़ी सी बातें बताई गई, आपको पता होना चाहिए कि कबीर दास जी क्या कहाँ पैदा हुए थे, उनके माता पिता कौन थे। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। कबीर दास का जन्म, कबीर दास का जन्म संवत 1455 सन 1398 में हुआ था, ठीक है। कहाँ हुआ, कब हुआ था बेटा? 1398 में हुआ था, ठीक है। फिर कह रहे हैं जनश्रुति के अनुसार उनका जन्म एक विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से हुआ, जिसने लोक लाज के भय से यानी डर से उसे त्याग दिया यानी छोड़ दिया। एक जुलाहा दंपति, जुलाहा पति पत्नी थे, जुलाहा दंपति को वो लहर तारा नामक तालाब के किनारे पड़े हुए मिले, जिसने उनका पालन पोषण किया। वे ही कबीर के माता पिता कहलाए। इनके नाम थे नीमा और नीरू। कबीर की मृत्यु 120 यानी 120 वर्ष की, वर्ष की आयु में संवत 1575 यानी 1518 ईस्वी में मगहर में हुई थी। तो बच्चे, हमें ये पता चल गया कि इनके माता पिता के बारे में और ये कब पैदा हुए थे, ठीक है। चलिए अब हम शुरू करते हैं, ठीक है। बच्चों, पिछले कार्यपत्रक यानी worksheet में से हमने कबीरदास की साखियों को पढ़ना शुरू किया, जिनमें उन्होंने जीवन से जुड़े आचरण, व्यवहार व आदर्शों की चर्चा की है। आपकी पाठ्य पुस्तक के पाठ कबीर की साखियां से आज हम अगली दो साखियों को समझने का प्रयास करेंगे। आइए पढ़ते हैं, चलिए शुरू करते हैं। माला क्या है बेटा यहाँ पे ये देखिए जो दे गई है, दोहा दिया गया है, साखी जो दी गई है। माला तो कर मैं फिरे, माला तो कर में फिरे, जी भी फिरे मुख माही, जी भी फिरे मुख माही, मनुआ दहु दिसी फिरे, यह तो सुमरन सुमिरन नाही। कर मतलब होता है हाथ बेटा, क्या होता है? कर मतलब होता है हाथ। जीभी मतलब जीभ, हमारी टंग जो होती है। मुख मतलब मुंह, ठीक है। मनुआ हमारा मन, दहु मतलब चारों तरफ, दिशी मतलब दिशा, ठीक है। तो चलिए बच्चे इसको अब हम एक्सप्लेन करते हैं, एक बार फिर से पढ़ देते हैं कि माला तो कर मैं फिरे, जी भी फिरे मुख माही, मनुआ तो दहु दिशी फिरे, या तो सिमरन सुमिरन नाही।
तो यानी कबीरदास जी क्या कह रहे हैं, इसका भावार्थ क्या है बच्चे? किन्हीं पंक्तियों में कबीरदास जी कहते हैं कि भगवान का नाम जपने के लिए मनुष्य के हाथ में माला और मुंह के अंदर जीभ फिरती रहती है, लेकिन उसका मन इतना चंचल है कि सभी दिशाओं में घूमता रहता है। मन कह रहे हैं मन बहुत चंचल होता है जो सभी दिशाओं में घूमता रहता है, पर यह भगवान का नाम नहीं जपता। यदि भक्ति में मन ही नहीं लगा है तो हाथ में माल, माला फेरना और जीभ द्वारा भगवान का नाम जपना भी व्यर्थ है। यहाँ पे कबीरदास जी ये कहते हैं कि हम पूजा करते हैं, पाठ करते हैं, हाथ में माला लेके, ठीक है, भगवान का नाम जपते हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें हमारे मन से होना चाहिए, हृदय से होना चाहिए, ठीक है। तो बच्चे आगे चलते हैं, आगे कौन सा दोहा इन्होंने साखी दे रखी है, चलिए शुरू करते हैं। कबीर घास ना नींदिए, कबीर घास ना नींदिए जो पाँव तली होई, उड़ी पड़े जब आँखी में खरी धोली होई। यानी इस दोहे में क्या कह रहे हैं, साखी में क्या कह रहे हैं कबीरदास जी? बेटा यहाँ पे घास है, नींदिए यानी रौंदना बोले, बोला जाएगा। जो पाँव तली हो यानी पाँव तले हम इसे रौंदते हैं घास को, उड़ी पड़े जब आँखी में यानी जब इसका कोई छोटा सा तिनका हमारी आंखों में पड़ जाता है तो हमारी आंखों में बहुत दर्द होता है, कष्ट होता है। तो चलिए इसका हम आपको भावार्थ बताते हैं, एक्सप्लेन करते हैं। इन पंक्तियों में कबीरदास जी चेतावनी देते हुए कहते हैं कि हमें घास को कमजोर, छोटा या बेकार समझ अपने पैरों तले रौंदना, रौंद कर उसकी निंदा यानी बुराई या उसका अपमान नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब इसी घास का एक छोटा सा तिनका भी हमारी आंखों में गिर जाता है तो वो हमें बहुत कष्ट पहुंचाता है, दुख देता है, तकलीफ देता है। इसीलिए हमें किसी को छोटा या कमज़ोर समझकर उसकी निंदा अर्थात उसका अपमान नहीं करना चाहिए। ठीक है बच्चे, I hope आपको ये समझ में आ गया हो बेटा। ठीक है, बहुत इजी है और बहुत अच्छी बात इन्होंने बताई है कबीरदास जी ने। इन दो साखियों के ज़रिए हमें बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश की है कि हमें किसी को बेकार नहीं समझने चाहिए, किसी को छोटा नहीं समझना चाहिए, क्योंकि छोटी चीज़ें भी कभी-कभी हमें तकलीफ दे जाती हैं। और ऊपर वाली साखी में हमने क्या पढ़ा कि हमें जब भी भगवान की भक्ति करनी है या पूजा पाठ करनी है, इबादत करनी है, तो हमें मन से करना है। ठीक है, तो चलिए नीचे चलते हैं बेटा। नीचे क्या दिया गया है कि ऊपर दी गई दोनों साखियों व उनके भावार्थ को समझकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। नीचे क्या प्रश्न प्र, प्रथम प्रश्न क्या है, प्रस्तुत पंक्तियों के अनुसार माला, जीभ और मन कहाँ कहाँ घूमते हैं? तो बच्चे माला हाथों में, जीभ मुंह में और मन चारों दिशाओं में घूमते हैं। मन हमारा क्या होता है? चंचल मन होता है।
दूसरा क्वेश्चन क्या है? मनुष्य का मन इधर उधर क्यों घूमता है? मनुष्य का मन बहुत ही चंचल होता है। चंचल मतलब एक जगह ठहरता नहीं है, कभी यहाँ कभी वहाँ, इसीलिए वह इधर उधर घूमता रहता है, यानी मनुष्य का मन बहुत चंचल होता है। आगे का क्वेश्चन क्या है बेटा? कबीर दास जी ने घास की निंदा करने को क्यों मना किया है? तो बेटा इसका आंसर ये सीधे आप यहाँ आएंगे, ये देखिए आप लिखेंगे कबीर दास जी चेतावनी देते हुए कहते हैं, ये थर्ड का आंसर होगा। ठीक है बेटा, किसका आंसर होगा? थर्ड का। घास को कमजोर, छोटा या बेकार समझकर अपने पैरों तले रौंद कर उसकी निंदा यानी उसका अपमान नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब इसी घास का एक छोटा सा तिनका हमारी आंखों में गिर जाता है तो हमें बहुत कष्ट होता है, बहुत दुख होता है, बहुत तकलीफ होती है। बस बेटा आपको इतना आंसर लिख देना है। ठीक है, थर्ड का आंसर यहाँ से आप शुरू करेंगे। थर्ड का आंसर आंसर आप कहाँ से शुरू करेंगे? यहाँ से शुरू करेंगे और सीधे यहाँ तक लिख लेंगे बेटा। ठीक है, आप इसे फटाक से कॉपी में कर लीजिएगा। ठीक है, अच्छा अब यहाँ पे चौथी चौथे क्वेश्चन पे एक गतिविधि, एक एक्टिविटी दे रखी है इन्होंने कि नीचे दिए गए शब्दों का प्रयोग कर आप भी कोई एक दोहा या साखी लिखिए। तो क्या है? नाही, जीभी, आँखी, मनुआ, पाऊं। तो बच्चे इसका क्या करना है, इसका मैंने एक साखी निकाली है, ये देखिए। कबीर हमारा कोई नहीं, हम काहू के नाही। यहाँ पे नाही आया है ना बेटा। कबीर हमारा कोई नहीं, हम काहू के नाही, पारे पहुँचे नाव जयो, मिलके बिछुरी जाही। तो यानी यहाँ पे नाही शब्द हमने इस्तेमाल किया है, यूज किया है, प्रयोग में लाए हैं। ठीक है बेटा, तो ये आप इसका भाव भी पढ़ लीजिएगा। भाव क्या है कि इस जगत में, इस जगत में ना कोई हमारा अपना है और ना ही किसी के। जैसे नाव के नदी पार करने पहुंचने पर उसमें मिल बैठ मिलकर बैठे हुए सभी यात्री बिछुड़ जाते हैं, वैसे ही हम सब मिलकर बिछुड़ने वाले हैं। सब सांसारिक संबंध यही छूट जाने वाले। यानी कहने का मतलब बेटा यहाँ पे क्या है, इस साखी में क्या कहना चाह रहे हैं कबीरदास जी, यानी कि जो कुछ भी है आपका, जि, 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 जो जो आपके साथ है, आपका घर परिवार, नातेदार, रिश्तेदार, सारी ज़मीन जायदाद, सब कुछ यहीं रह जाना है, कुछ साथ नहीं जाएगा, आप सिर्फ अकेले जाएंगे। यानी जब हमारी मृत्यु होगी तो हम सिर्फ अकेले जाएंगे, हमारे साथ कुछ नहीं, सब कुछ बिछड़ जाएगा। तो यही कहना चाह रहे हैं बेटा। अच्छा बच्चे, ये चैप्टर आप कबीरदास की जो साखियां हैं इसे आप अपनी कॉपी में करेंगे और अपनी क्लास टीचर को, यानी आप अपनी सब्जेक्ट टीचर को इसे सेंड करेंगे। ठीक है बच्चे, और सभी बच्चे अपनी कॉपी में करेंगे। अगर आपको नहीं समझ में आया है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ओके बच्चे, बाय बाय।